After awakening money abundance. नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगी थोड़ा सा मनी abundance के बारे में। जितने भी लोग अवेकनिंग असेंशन के प्रोसेस में हैं, थ्री डी से जब वो फोर डी में आते हैं तो बड़ी सारी उनकी लर्निंग्स होती हैं और बड़ा सारा खुद के ऊपर काम करना पड़ता है। जो भी ब्लॉकेजेस उनकी लाइफ में हैं, कुछ ऐसा जो उनकी तरफ प्रवाह नहीं हो पा रहा है, जैसे मानो किसी के पास पैसा नहीं है, पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम्स चलते रहते हैं, किसी को बहुत ज़्यादा हेल्थ इश्यूज़ रहते हैं, या फिर किसी के जो है पैसा तो बहुत है लेकिन कोई है ही नहीं पार्टनर जीवन में, कोई साथी है ही नहीं, तो जिसके साथ खुशियों को, पैसे को एंजॉय किया जा सके। तो पिछले तीन चार साल के इतने सारे लोगों से मैंने बात करी, मैंने देखा कि अवेकनिंग वाले लोग ही जो अवेकनिंग असेंशन के प्रोसेस में हैं वही लोग मेरे पास आते हैं। मैं देखती हूँ कि कोई पैसे को लेके परेशान है, किसी को मैं देखती हूँ कि पैसा बहुत है उनके पास लेकिन कोई जीवन साथी, कोई पार्टनर, कोई पूछने वाला है ही नहीं कि जिसके साथ एंजॉय किया जा सके। और किसी के पास मैं ये भी देखती हूँ कि जीवन साथी है, पैसा है, लेकिन उसके हेल्थ इश्यूज़ बड़े रहते हैं। तो किसी को कोई ब्लॉकेज है, किसी को कोई ब्लॉकेज है, किसी को कोई ब्लॉकेज है, किसी को कुछ कुछ समझना है, किसी को कुछ सीखना है, किसी की लर्निंग कुछ और है। पर यह है कि हम सभी को बस खुद पे काम करना है, खुद से जुड़ना है, क्योंकि खुद से जुड़ के, अंदर से जुड़ के, ईश्वर से जुड़ के ही हम समझ पाएंगे कि क्या गलतियां हुई हैं, कहाँ पश्चाताप करना है, क्या परिवर्तन करना है खुद में, काफ़ी कुछ है ना। तो फोर डी तो पूरी की पूरी शुद्धिकरण की डायमेंशन है और लर्निंग की डायमेंशन है, और लर्निंग तो खैर फाइव डी सिक्स डी इसमें भी चलती रहती हैं, बट फोर डी एक बहुत डिफ़िकल्ट स्टेज है। तो बहुत ज़्यादा लोग तो ऐसे हैं जिनको कि मनी से रिलेटेड बड़े ब्लॉकेजेस हैं। एंड you know मैंने ये देखा कि जो भी लोग कह रहे थे कि मैम ये सिंक्रोनिसिटीज़ हो रही हैं, ऐसे स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लंबे समय से जो मुझसे जुड़े हुए हैं, तो बहुत सारे बहुत सारे क्लाइंट्स की लाइफ में मैंने ये देखा कि पहले तो वो मेंटली भी स्ट्रेस थे और मनी ब्लॉकेजेस भी थे, काफ़ी इश्यूज़ थे, लेकिन धीरे धीरे मैंने देखा कि वो ये अच्छी प्रैक्टिसेस में रहते रहते धीरे धीरे उनके स्ट्रेस ख़त्म हो गए, कम हो गए। फिर धीरे धीरे मैंने देखा किसी की जॉब लग गई तो बड़ी शानदार जॉब लग गई, बड़ा अच्छा पैसा, किसी का बिजनेस स्टार्ट हो गया, किसी का किसी ने अपना मतलब बहुत खुशियाँ भी देखी है मैंने कई क्लाइंट्स की लाइफ में कि अच्छी प्रैक्टिसेस में रहने के बाद उनका जीवन भी बदला है। तो इनको मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगी जिन, जिनके मनी ब्लॉकेजेस थे, जिन्होंने खुद पे काम किया, अपने मन का शुद्धिकरण किया, अच्छी प्रैक्टिसेस में रहे, हाई वाइब्रेशन में आए और उस हाई वाइब्रेशन में आने की वजह से जो है इन्हें अपना गोल समझ आया, इन्हें समझ आया कि किस डायरेक्शन में आगे बढ़ना है। वहाँ पे जब इन्होंने एक्शन लिया तो वहाँ से जो है इनको वो सब मतलब मनी या माता लक्ष्मी की कृपा या आशीर्वाद जो है इन्हें प्राप्त होना शुरू हुआ। तो मैं तो बस मैं यही कहना चाहूँगी कि जो धन अब आपको प्राप्त हुआ, माता लक्ष्मी की जो कृपा हुई, ये जो ब्लॉकेजेस हटा, तो ये जो अब आपको प्राप्त हो रहा है इसका सदुपयोग करें, बिल्कुल भी जो है बर्बाद ना करें पैसों को। और कोई चीज़ इसलिए नहीं मिल पा रही थी क्योंकि शायद उस चीज़ की समझ नहीं थी, बट जब व्यक्ति अच्छी प्रैक्टिसेस में आता है, खुद से जुड़ता है, अपने में परिवर्तन करता है, है ना, जो भी लेसन्स उसे लर्न नहीं किए थे, चाहे वो धन से रिलेटेड हो, रिलेशन से रिलेटेड हो, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, जब वो लर्न करता है तो वो चीज़ अपने आप फ्लो होनी शुरू हो जाती है। तो जिन लोगों की लाइफ में ऐसा हुआ है कि पहले बिल्कुल पैसे नहीं थे, कोई करियर नहीं था, कुछ नहीं था, फिर उन्होंने खुद पे काम किया और फिर जो है कृपा होनी शुरू हो गई, तो जो है ये कृपा बनी रहे, इसके लिए जो है इस चीज़ का हमेशा मतलब धन का हमेशा सम्मान करें, सदुपयोग करें और बिल्कुल भी मतलब जैसे बर्बादी ना करें धन की, है ना। तो ये है। अब ये तो हुई पहली चीज़। अब एक और चीज़ मैंने नोटिस करी है, वो लोग जो अवेकनिंग के प्रोसेस में हैं, फोर डी में हैं, कई बारी हमारे अंदर के इनर डीमन सरफेस पर आते हैं, लालच आता है या कई तरीके की चीज़ें सरफेस पर आती हैं। और फोर डी में भी मैंने ये देखा है कि कई बारी बहुत लालच के चलते उस लालच को हटाने की बजाय व्यक्ति उस लालच में पड़ के फोर डी में अपना शुद्धिकरण करने की बजाय जो है गलत तरीके से भी पैसा कमाना शुरू कर देता है या कर देती है। जैसे मन की शुद्धि करनी है, जैसे तन को शुद्ध रखना है, वैसे धन भी शुद्ध होना चाहिए, तब वो जो है खुशियाँ देता है। अगर गलत तरीके से व्यक्ति धन कमा रहा है, कितना भी जोड़ ले, वो कोई काम नहीं आएगा। और इसके विपरीत अगर धन आपका शुद्ध है, मेहनत से कमाया हुआ है, ज्ञान के रास्ते से आपने प्राप्त किया है, तो वो चाहे कम ही होगा, लेकिन उस कम पैसे में भी इतनी बरकत होगी और इतनी खुशियाँ होंगी कि आप कहोगे कि ये क्या मिरेकल हो रहा है, ये क्या चमत्कार हो रहा है, इतने से पैसों में इतनी कैसे खुशियाँ बढ़ रखी हैं। तो ये चीज़ मैंने पर्सनली अपनी लाइफ में भी देखी है।
और ये जो इस तरीके के लालची लोग होते हैं, जिन्होंने पैसे की बड़ी लस्ट रहती है, पैसों की बड़ी एक एक हवस या आग कह लो पैसों को लेके इतनी ज़्यादा रहती है, इतना ज़्यादा ये लोग जोड़ भी लेते हैं, लेकिन मैंने देखा है एंड ऑफ़ the day वो पैसा किसी का, किसी के काम नहीं आता। एक व्यक्ति है जिसका मेरे ध्यान में है, वो ऐसे गलत कार्यों से जो है पैसा कमाता था। देवी का बड़ा भक्त बनता था, बड़े रिलीजियस रूटीन्स फॉलो करता था, बड़ी चीज़ें, लेकिन जो उसके पैसे कमाने का तरीका था या जो उसके अंदर लालच था वो बड़ा ही भयानक था। मतलब ऐसा लगता था कोई राक्षस इसके अंदर बैठा हुआ है और इसने मानो अपनी आत्मा ही किसी को बेच दी है, सिर्फ इसलिए क्योंकि इसको बहुत सारा धन कमाना है। तो बहुत पैसा कमाया उसने बड़े गलत तरीके से, बहुत लोगों के घर उसने बर्बाद करे और एंड में ये हुआ कि जिसके लिए वो कमा रहा था वो घर के सदस्य ही नहीं बचे। जवान बेटे की जो है एक्सीडेंट में डेथ हो गई और बीवी जो है बिल्कुल जैसे कहते हैं कि ऐसा बीमार होके, ऐसा बहुत ही कम एज में बहुत ही बहुत ही भयानक उनकी मृत्यु हुई। तो वो पैसा जो जिस जो वो कमा के रख रहा था वो किसी के भी काम नहीं आया और इतनी दुर्गति हो रखी है उस व्यक्ति की कि जब भी मैं उस व्यक्ति को देखती हूँ तो मुझे समझ आता है कि एक लालची व्यक्ति का अंत कैसा होता है। वो पैसा मतलब अगर आज वो व्यक्ति नहीं भी रहा तो वो पैसे ने मतलब किस, क्या काम आया। तो ये भी मैंने देखा है कि बहुत से लोग फोर डी में ही, अंधकार के स्टेज में ही जब अंदर के राक्षस हावी हो रहे होते हैं तो कई बारी वो पपेट बन जाते हैं उन राक्षसों का और ऐसी ऐसी चीज़ें करने लगते हैं, समाज में ऐसे गंदगी फैलाने लगते हैं, गलत तरीके से धन कमाने लगते हैं, लेकिन वो किसी काम नहीं आता है धन। तो धन भी जो है वो शुद्ध रखना है। जैसे हम मन की शुद्धिकरण कर रहे हैं, अपने तन को शुद्ध रखते हैं, वैसे ही धन भी हमें शुद्ध ही कमाना है, ठीक है। और धन की बर्बादी भी बिल्कुल नहीं करनी है। इस बात की बिल्कुल श्योरिटी है कि जो भी लोग इस अवेकनिंग असेंशन के प्रोसेस में हैं, जिनके मनी ब्लॉकेजेस हैं, मनी इसलिए प्रवाह नहीं हो पा रहा है क्योंकि मनी से रिलेटेड, धन से रिलेटेड कुछ समझ, कुछ लेसन्स हैं जो ढंग से आपने लर्न नहीं किए हैं। अब आप जब खुद पे काम कर रहे हो तो डेफिनेटली एक समय आएगा जब इसका प्रवाह होना शुरू हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी आपको हमेशा दो तीन बातों की समझ रखनी है कि धन का सम्मान करें, सदुपयोग करें और बिल्कुल भी लालच में ना पड़ें, है ना? तो माता लक्ष्मी की जो है कृपा हमेशा बनी रहेगी, चाहे धन कम ही क्यों ना हो, उसमें बहुत ज़्यादा बरकत रहेगी। तो ओवरऑल ये है दोस्तों कि इस जर्नी में हमें मन को भी शुद्ध रखना है, तन को भी शुद्ध रखना है और धन भी शुद्ध होना चाहिए, ठीक है ना? तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो। Thank you so much. God bless you all. Bye bye.